अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारी YouTube channel Bismillah fishing में। तो दो, दोस्तों ये आपका सेकंड पार्ट है वही रेहू मछली का हुक बेट के ताल्लुक से, जो कि हमने आपको बताया था कि रेहू मछली का हुक बेट भी है, ये चराई भी है और टोपिंग भी है। तो पहले अगर वीडियो आप नहीं देखे हैं तो पहली वीडियो की डिस्क्रिप्शन, पहली वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो उसको आप देख लें तो आपको मजीद समझ में आएगा। अगर आप यही वीडियो से पहले शुरू करेंगे तो हो सकता है पहला पार्ट आपको समझ में ना आए, तो आप पहली वीडियो को देख लें, फिर आप दूसरी वीडियो को देखें, फिर एक सिस्टमैटिक वे में तीसरी वीडियो को देखें तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा, हौच पौच नहीं होगे आप या कंफ्यूज नहीं होगे। तो पहली वीडियो में मैं आपको बता चुका था ऑलरेडी कि आपको इसमें कोकोनट डस्ट जो होता है उसको 50 ग्राम आपको फ्राई करना है घी के साथ, फिर मिठाई का गात आपको लगता है, फिर लहसुन लगता है, बादाम का पाउडर लगता है, नारियल को भा, भाजा हुआ नारियल लगता है, हींग लगता है, इलायची लगता है, दालचीनी लगता है, मिश्री पाउडर तक मैंने आपको वहां बताया था। तकरीबन 10 आइटम आपको मैंने बताया है पार्ट 1 में। अभी चलिए 11वीं आइटम जो इस चीज को बनाने में लगेगा वो है मावा। मावा जो होता है दोस्तों, जिसकी फोटो आपके स्क्रीन पे दी हुई है, ये बेसिकली दूध का ही बनता है, गाय का दूध का ही बनता है, जिसको मावा बोलते हैं। और ये आ, आ, मीठी चावल का जो जिसको जर्दा कहते हैं हम लोग अपने लोकल जबान पे, जर्दा वगैरह जो बनता है खाने, शादी ब्याह में बिरयानी खाने के बाद जो दर, जो मीठा खिलाया जाता है, तो उसमें वो मावा भी डाला जाता है जो कि व्हाइट कलर का होता है, ठीक है। और बहुत सारी मिठाई में भी मावा डाला जाता है, ठीक है। तो इसको अब दूसरे जगह में क्या नाम से बताया जाता है ये मैं नहीं कह पा रहा हूं, पर अलबत्ता मैं कोशिश करता हूं कि इसका इंग्लिश में क्या नाम है तो, और इसके फोटो मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आप थोड़ा समझ में आ जाए, आपको आइडिया मिल जाए कि ये क्या चीज है, ठीक है। अगर फिर भी आपको नहीं समझ में आए देख करके, तो आप किसी भी अपने लोकल मिठाई के दुकान में जहां पर ही मिठाई वगैरह बनता है, ठीक है, रसगुल्ला तो पेड़ा संदेश वगैरह बनता है, तो वहां पर ही उनके वो मिठाई वाले से पूछेंगे कि मावा किसे कहते हैं, तो वो आपको बता देगा कि मावा किसे कहते हैं। और ये अलबत्ता मिठाई की दुकान में आपको आराम से मिल जाएगा। कहीं पर भी जो कोई भी दुकान जहां पर ही डेयरी प्रोडक्ट मिलता है, डेयरी प्रोडक्ट मतलब मछली, मुर्गी की नहीं नहीं मतलब गाय की, गाय का दूध, दही, तो पनीर, तो मेवा वगैरह वहां पर भी मिल जाएगा आपको। तो मेवा आपको लेना है, उसको आपको जो लेना है वो तकरीबन आपको लेना है 100 ग्राम, और 100 ग्राम मेवा लेकर के आप इसको हाथ में रब रब कर करके, रब रब कर करके ना इसको आप चूरा कर दीजिए, चूर कर दीजिए, मेवा चूर कर दीजिए। एक प्याला में आप इसको सेपरेट करके रखें। अमूल बटर जो होता है, जो हम लोग ब्रेड में लगा के खाते हैं अमूल बटर, वो अमूल बटर आपको तकरीबन 200 ग्राम लेना है। फिर जो आपको लेना है दोस्तों वो है बड़ी इलायची। बड़ी इलायची एक होता है, आ, मैं आपको दिखा रहा हूं, एक मिनट, मेरे पास बड़ी इलायची अभी है।
इसको कहते हैं बड़ी इलायची, ठीक है। इसके अंदर में एक दाना होता है, इसको फाड़ करके आपको निकालना है। तो इसके अंदर दाना होता है, वो दाना आपको तकरीबन दो दाना लेना है, सिर्फ दो दाना। इसके अंदर दाना होता है, सीड होता है, बीज होता है, वो दो बीज आपको सिर्फ लेना है और ले करके उसको क्रश कर देना है। क्रश कर देना मतलब उसको चिपटा करके उसको माने भरता कर देना है, उसको क्रश कर देना है आपको। अब जो चीज आपको लगेगा दोस्तों वो है तेज पत्ता, जिसको बे लीफ कहते हैं इंग्लिश में। तेज पत्ता जो आपको लगेगा, छोटा साइज का, इतना बड़ा साइज का एक पत्ता, एक तेज पत्ता इतना बड़ा साइज का आपको लगेगा। घी, घी अगर मैं कहूं आपको तो आप कोशिश करें कि इसमें असली घी का इस्तेमाल करने का, असली घी का रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा। असली घी का अगर आप कोई रीजन की वजह से अगर आपको नहीं मिलता है तो कोशिश करें कि बाजार में जो सबसे बेहतरीन और अच्छी क्वालिटी का जो घी होता है, भले वो गावा घी हो, झरना घी हो, या आपके वहां पर ही लोकल का कोई ब्रांड हो जो कि प्योर घी बेचते हैं, तो वहां से वो घी आप खरीद के लेके आए तकरीबन 400 ग्राम। फिर जो आपको लगेगा दोस्तों वो है पोस्तो दाना। पोस्तो दाना जो होता है दोस्तों, ये इसकी फोटो आपकी स्क्रीन पे दे दे रहा हूं मैं। तो पोस्तो दाना को आपको ला करके पहले कढ़ाई में हल्का धीमी आंच में फ्राई कर लेना है। फ्राई करने के बाद इसको पाउडर कर लेना है। ये तकरीबन आपको लगेगा 25 ग्राम, ठीक है दोस्तों। फिर रेडी महुआ लगेगा। रेडी महुआ का मतलब, महुआ का मतलब होता है, महुआ एक फूल आता है दोस्तों जो मछलियों का चारा बनाने में काफी इस्तेमाल होता है। तो महुआ, रेडी महुआ का मतलब होता है, रेडी महुआ आपको बनाने के लिए महुआ का ऑलरेडी रेसिपी मेरे चैनल पे दिया हुआ है। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, महुआ को आप ला करके पहले मिक्सर में पीस लीजिए। पीस लेने के बाद फिर उसको आप आ, आ, ऐसा करें कि गुड़ जो होता है उसको आप अच्छे से पीस लेने के बाद कढ़ाई में डाल करके धीमी आंच में उसको जो पूरा पेस्ट हो जाएगा ना, जो पूरा दम चटनी जैसा हो जाएगा, उसको अच्छे से पहले कढ़ाई में डाल करके उसका अंदर में जो पानी है उसको सुखा ले आप। सुखा मतलब जले नहीं, ध्यान रहे जले नहीं महुआ, तो सुखा ले। सुखा लेने के बाद जो गुड़ होता है, समझ लिया, अगर आप एक किलो महुआ का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें आप तीन से चार किलो समझ लीजिए गुड़ दीजिए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। दो दो ढाई किलो गुड़ दे दीजिए और देने के बाद उसको अच्छे से चलाइए, उसको पूरा अच्छे से पका, अंदर मिला दीजिए, पका दीजिए। फिर उसको उतार करके उसको किसी जार में बंद करके एकदम रख दीजिए और ये तकरीबन एक दो महीने में, तीन महीने में ये रेडी हो जाता है महुआ, ठीक है। तो ये हुआ रेडी महुआ आपका और ये आपको लगेगा तकरीबन, या फिर अगर आप किसी मछली पकड़ने के दुकान अगर कहीं पर ही है आपके उधर पर ही, तो वहां पर ही से आपको रेडी महुआ मिल जाएगा, वहां से लेकर के भी आप खरीद करके इस्तेमाल कर सकते हैं इसको बनाने के लिए। तो रेडी महुआ आपको तकरीबन लगेगा सौ ग्राम। फिर जो आपको लगेगा दोस्तों वो है सरसों का खल। सरसों का खल जो होता है, जिसको मस्टर्ड ऑयल केक्स कहते हैं, सरसों का खल आपको पाउडर जो है वो डेढ़ सौ ग्राम लेना है। उसको आपको पहले धीमी आंच में फ्राई कर लेना है। जब वो धीमी आंच में फ्राई कर लेने के बाद उसको निकालिए, थोड़ा ठंडा होने दीजिए, गर्म रहेगा फिर भी, थोड़ा ठंडा होगा मत थोड़ा गर्म रहेगा वो। उसमें आप उसमें आप डेढ़ सौ ग्राम में तकरीबन तीस, पच्चीस, तीस ग्राम नारियल तेल डाल करके उसको अच्छे से पॉलिश कर लीजिए। पॉलिश मतलब नारियल तेल डाल करके पॉलिश कर लीजिए, ऐसा करना आपको। जो दिनता तो चिता चिता वाला जैसा जो तरीका है, बस उसी हिसाब से पॉलिश कर लीजिए, ठीक है। तो ये आपको जो मैंने बताया, ये आपका दूसरा पार्ट यहां तक मैं रख रहा हूं। अगर इसमें कोई ऐसा चीज आपको नहीं समझ में आया है तो हमें आप कमेंट करें, मैं इंशाअल्लाह आपका डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। फिर इसके थर्ड पार्ट के लिए आपसे फिर बा-, बात करेंगे इसके थर्ड पार्ट को लेकर के। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह खैर, आप अपना ख्याल रखिएगा।